प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा सच्चा वाकया बताएंगे जिसको सुनकर आप हैरान हो जाएंगे और ताज्जुब करेंगे कि जब शादी वाले दिन dulhe ne dahej me magi ली car, फिर dulhan ने जो किया किसी को यकीन नहीं था कि ऐसा होगा। इसीलिए दोस्तों, आप इस वीडियो को पूरा आखिरी तक देखते रहिए, ये बहुत ही प्यारी वीडियो है और आप इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए आपकी ज़रूरत की वीडियो लाते रहते हैं। प्यारे दोस्तों, गुजरात के अहमदाबाद में दो परिवार के बीच लड़का और लड़की की शादी तय हुई। फिर कुछ दिन के बाद उनकी मंगनी हो गई, यानी सगाई हुई। लड़की काफ़ी अच्छी पढ़ी लिखी थी। सगाई के बाद तकरीबन एक साल का वक्त गुजर गया। उसके बाद शादी का दिन आ गया। जब लड़के वाले बारात लेकर लड़की के घर पहुँचे तो लड़के वालों का शानदार स्वागत किया गया, मगर निकाह से पहले लड़के ने कार की मांग कर दी। तो यह सुनकर लड़की के वालिद हैरान व परेशान हो गए। जब इसके बारे में लड़की को मालूम हुआ कि लड़का दहेज में कार मांग रहा है तो dulhan शादी करने से इनकार करने लगी। यह देखकर लड़की का वालिद लड़की को मनाने लगा कि बेटी, अगर शादी ना हुई तो हमारी इज्जत चली जाएगी, तुम शादी के लिए हाँ बोल दो। ये सुनकर लड़की कहने लगी, बाबा आप मेरी शादी ऐसे शख्स से क्यों करना चाहते हैं जिसको मुझसे मोहब्बत नहीं, मेरे साथ जाने वाली दौलत से मोहब्बत है। बाबा मेरी ज़िंदगी वहाँ पर क्या होगी जहाँ पर मेरी इज्जत मेरे इल्म हुनर और मेरी सादगी की वजह से नहीं, बल्कि मेरे साथ जाने वाली फ्रिज, कार और दूसरी महंगी चीज़ों की वजह से होगी। ये सुनकर लड़की के वालिद की आंख आंसू से भर गए और कहने लगे, अगर अब शादी ना हुई तो लोग क्या कहेंगे और हमारी इज्जत का क्या होगा। जब मैंने इतना कुछ किया तो मैं कार का भी इंतज़ाम कर सकता हूँ, मगर तुम इनकार मत करो। दोस्तों, वो लड़की अपने बाप की आंखों में आंसू देखकर शादी के लिए तैयार हो गई। उसके बाद उन दोनों की शादी हो गई। शादी के दो दिन के बाद लड़की के वालिद ने कार का इंतज़ाम कर दिया। लड़का कार पाकर बहुत खुश हुआ। उसके बाद अपनी बीवी को बिठाकर घर जाने लगा। रास्ते में वो गाड़ी बहुत तेज स्पीड में चला रहा था और म्यूज़िक भी फुल करके रखा था। यह देखकर लड़की कहने लगी, म्यूज़िक की आवाज़ कम करो और गाड़ी की स्पीड भी कम करो। यह सुनकर लड़का ने कहा, मुझे काफ़ी टाइम हो गया है अपने दोस्तों की गाड़ी चलाते हुए, आज पहली बार मैं अपनी कार चला रहा हूँ। मेरी तो औकात भी नहीं थी कि मैं कार खरीद सकता, इसलिए मैंने तुम्हारे पापा से मांग लिया तो तुम्हारे पापा ने दे दिया, इसलिए आज मैं बहुत खुश हूँ। दोस्तों, वो आपस में बात ही कर रहे थे कि उसका ध्यान भटका और सामने एक भिखारी आ गया। इसकी टक्कर लगने वाली ही थी कि लड़की चिल्ला उठी तो लड़के ने गाड़ी घुमा दिया, वो भिखारी बच गया। लड़के ने गाड़ी रोकी और उतरा और जोर जोर से उस भिखारी को गाली देने लगा। इसकी गाली सुनकर उस लड़की को बहुत बुरा लगा और लड़की गाड़ी से उतरी और उस भिखारी के पास जाकर उसको उठाया। उसको पता चला कि वो भिखारी अंधा है। उसके बाद उस लड़की ने उस भिखारी को बताया, बाबा हमारी नई नई शादी हुई है, हम लोग बातों में मशगूल थे इसलिए हमारा ध्यान भटक गया, आप हमें माफ़ कर दीजिए। इस लड़की ने उस बाबा को सौ रुपये दिए और बोला, आप हमारी नई शादी की मिठाई खा लेना। वो लड़की भिखारी से बात ही कर रही थी कि इतने में वो लड़का बोल उठा, तुम जैसे लोगों की वजह से ये भिखारी सर पर चढ़ते हैं, ये लोग ऐसे ही होते हैं जो जानबूझकर गाड़ी के आगे आ सकें और बाद में इनको पैसे मिल सकें, ये सब भिखारी ऐसे ही होते हैं। ये सब सुनकर उस लड़की को बहुत बुरा लगा। वो लड़की अपने शौहर से कहने लगी, ये जो भिखारी होते हैं ना, ये सुबह उठकर दर दर भीख मांगते हैं, तब जाकर इन्हें थोड़ा बहुत मिल पाता है। जब ये मेहनत करते हैं तो इनको मिल पाता है। और जहाँ पर मेरे पापा ने इतना पाल पोस कर इतना बड़ा किया, उन्होंने अपना सब कुछ आपके हवाले कर दिया, आपने जो मांगा था सब कुछ आपको दे दिया। अब आप ही बताओ, यहाँ पर असली भिखारी कौन है, या जो गाड़ी के नीचे आने वाला है या जो इस पर गाड़ी चलाने वाला था। दोस्तों, ये सुनकर उस लड़के के होश ठिकाने आ गए, उसके कान खुले के खुले रह गए। उसको एहसास हो गया यहाँ पर असली भिखारी कौन है। वो लड़का अब शर्म से कुछ बोल भी नहीं पा रहा था।
यहाँ पर असली भिखारी तो वो लड़का है, उसको ये बात खुद एहसास हो गई थी। लड़की की इन बातों को सुनकर लड़का रोने लगा। दोस्तों, दहेज मांगना भीख मांगने से बदतर काम है। दोस्तों, अब कुछ लोगों के दिमाग में दहेज के ही बुरा भला कहने को आ गया होगा और कुछ लोग दहेज को ही गालियां देने लगते हैं। दोस्तों, हम आपको बता दें कि दहेज को हरगिज़ बुरा भला ना कहें, क्योंकि दहेज हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की प्यारी सुन्नत है। हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी प्यारी बेटी हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को भी दहेज दिया था। तो दोस्तों, दहेज देना कोई बुरा या गलत काम नहीं है, लेकिन दहेज मांगना हराम काम है। अगर आपके पास है तो आप चाहे एक लाख का दहेज दें या पाँच करोड़ का दहेज दें, लेकिन अगर कोई दहेज मांगता है तो दहेज मांगना हराम है और दहेज मांगने वालों के यहाँ अपनी बेटी को नहीं करना चाहिए। दोस्तों, इसके पीछे सबसे बड़ी वजह ये है कि अगर आपसे कोई आज एक करोड़ का दहेज मांगता है तो आज आप एक करोड़ का दहेज तो दे देंगे कैसे भी करके, चाहे आप उधार कर्जा ही करके क्यों ना दे दें, लेकिन एक बात हमेशा याद रखें, जो दहेज मांगते हैं उनके मुंह हमेशा खुले होते हैं, वो हमेशा किसी ना किसी चीज़ की डिमांड करते रहते हैं। आज कार की डिमांड करते हैं तो कल बाइक की डिमांड करेंगे, यानी कि वो हमेशा किसी ना किसी चीज़ की डिमांड करते रहेंगे। तो हमेशा याद रखें कि आपको दहेज को गाली नहीं देनी है। माज़अल्लाह अस्तगफिरुल्लाह लाहौल वला कुव्वत, आपको दहेज को हरगिज़ गाली नहीं देनी है, बल्कि दहेज मांगने वालों को बुरा कह सकते हैं, लेकिन दहेज को आप हरगिज़ बुरा नहीं कह सकते, क्योंकि ये हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। तो आपके पास जितना भी है आप हस्ब तौफीक दहेज दें, लेकिन दहेज किसी से हरगिज़ ना मांगें। दहेज मांगना हराम काम है।